अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, होप आप सब अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज हम Kashmir की एक बहुत ही खूबसूरत जगह पे आए हुए हैं जो srinagar सिटी सेंटर से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पे है। ये हम आए हुए हैं चंदपोरा रिवर, जो बेसिकली dachigam जो रिवर है, dachigam रिवर जो निकलता है वही चंदपोरा से होते हुए बिल्कुल फिर तेलबल तेलबल से हो, होते हुए हज़रत बल जो dal lake है, dal lake के साथ कनेक्ट होता है। यहाँ की खूबसूरती का कुछ कहना नहीं है, वो आप वीडियो के अंदर देख ही सकते हो कि कितनी खूबसूरत जगह है। और यहाँ पे कुछ स्टॉल्स वगैरह भी लगे हुए हैं, हम पहले मज़ा लेते हैं। यहाँ पे गोलगप्पे वगैरह और भी चीज़ें हैं, इनका मज़ा लेंगे। कई सारे लोग आते हैं यहाँ पे, लोकल्स भी आते हैं, टूरिस्ट भी आते हैं। एंड यहाँ पे हमने मज़ा लिया है, थोड़ा सा टेस्ट हमने भी गोलगप्पे वगैरह टेस्ट करे हुए हैं। और भी फूड स्टॉल्स है यहाँ पे आ, जो आप एंजॉय कर सकते हो। और यहाँ की खूबसूरती इतनी ज़्यादा है कि मतलब यहाँ से निकलने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। आप यहाँ की खूबसूरती देख ही सकते हैं। एंड बाय the way, अगर हम अभी की बात करेंगे, it's the month of August, तो अगस्त के महीने में पानी बिल्कुल कम होता है ये रिवर के अंदर। और अगर हम देखेंगे जून जुलाई की बात करेंगे या starting from the month of May की बात करेंगे तो काफ़ी फुल फ्लो रहता है, पानी का काफ़ी ज़्यादा बहाव रहता है ये रिवर के अंदर में। तो ये जो है ये अपना बिल्कुल srinagar सिटी जो है, srinagar सिटी से जैसे मैंने बताया पंद्रह किलोमीटर की दूरी पे है। और यहाँ से जो कनेक्टिविटी है Shalimar garden, Nishat garden, Harwan garden, जो ये गार्डन्स है सारे वॉकिंग डिस्टेंस पे है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप आ सकते हो, इस जगह को आप एक्सप्लोर करेंगे तो काफ़ी आपको मज़ा आएगा, काफ़ी सुकून आएगा। फैमिलीज़ के साथ यहाँ पे आ सकते हो, काफ़ी अच्छी जगह है, काफ़ी सेफ जगह है। ये जो रिवर है इसकी आ, कुछ पुरानी एक कहानी भी है। वो इस तरीके से है कि पुराने ज़माने में यहाँ पे ये जो हमने सुना हुआ है काफ़ी जिनियात वगैरह इस तरीके से हमने सुना हुआ है। अब तो पॉपुलेशन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, तो वो चीज़ को देखते हुए अभी मतलब ये एक टूरिस्ट स्पॉट बन गया है। बट पुराने लोगों से हमने सुना हुआ है कि ये एरिया जो है यहाँ पे काफ़ी जिन्नात हुआ करते थे, यहाँ से चलना बड़ा मुश्किल होता था। ये उनके रात की बात ही अलग है, दिन में भी यहाँ पे लोग जो है डरते थे यहाँ से आने में, यहाँ से चलने में।
तो अगर हम बात करेंगे या अगर मैं अपने बचपन की बात करूंगा, यहाँ पे एक पुल हुआ करता था, वो भी लकड़ी का बना था। एंड आज की डेट में चलो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ भी हो गई है, चीज़ें सही हो गई है। अब अगर अभी मैं देखूं, आपको सारी चीज़ें बताऊं, मुझे एक पुरानी कहानी याद आ रही है जिसमें हमने ये सुना है कि एक बुज़ुर्ग था, वो यहाँ से जा रहा था और उसको बीच में कोई जिन मिल गया और जिन ने उसको मतलब रास्ता भटकने की कोशिश उसको करवाई, बट अल्हम्दुलिल्लाह वो फिर भाग गया वहाँ से। तो जिन ने उसको कहा कि भाई मेरा तो बॉर्डर यही तक था, तो मैं यहाँ से तुम्हें और तुम्हारे पीछे नहीं आ सकता। खैर ये एक कहानी है जो हमने सुनी हुई है, अल्लाह बेहतर जानता है ये सही है गलत है, बट अल्टीमेटली हम ये कहेंगे कि मतलब ये जगह बड़ी खूबसूरत है, आप यहाँ पे आ सकते हो, काफ़ी खूबसूरत जगह है एक्सप्लोर करने के लिए, टाइम स्पेंड करने के लिए। वैसे यूजुअली अगर देखा जाए संडेज़ को काफ़ी ज़्यादा रश रहता है यहाँ पे। हम इतना कहेंगे कि आप यहाँ पे आए, इस जगह को एक्सप्लोर करें, फर्दर हमारे साथ बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करें, फर्दर हमारे वीडियोस आते रहेंगे nature related, rivers, Kashmir valleys के रिलेटेड। आप बने रहे हमारे साथ, फिर मिलेंगे और आगे जाके और वीडियोस आते रहेंगे, हमारे साथ बने रहिए। अल्लाह हाफिज़।